हेई गाइज वेलकम तो इन्फोटेक प्लस और वेलकम अगें टू अन्योटेक वीडियो फ्रेंस बहुत सारे डिवाइस ऐसे हैं जिनको अपडेट नहीं मिला है लेकिन इस वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि वह कौन-कौन ऐसे डिवाइस हैं जिनको अपडेट एक साथ देखने को मिल सकता है इंडिया में और बहुत ही जल्दी है मिलने वाला हूँ तो सारी जानकारी इस वीडियो में मैं Android 10 और MIUI 12 के बारे में देने वाला हूँ तो फिर ये वीडियो आप लास तक का देखते रही है क्योंकि बहुत से डिवाइस है Redmi Note 7S, Redmi Note 7 Pro, Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 8 इन डिवैसे को अभी कोई भी अपडेट देखने को नहीं मिला है Redmi Note 8 Pro को तो Android 10 का मिला है लेकिन कुछ selected users को मिला सारे users को नहीं मिला तो सारी जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ Android 10 और MIUI 12 के बारे में आपको हमेशा सारी चीज़े वहाँ पर मिलती रहे थी तो फिर अभी के भी इसको जोईन कर लीजे लिंक डिस्क्रिप्शन में तो चलिए करते हैं स्टार्ट चलिए कैस देखते हैं कि वो कौन-कौन से ऐसे डिवाइस है जिनका MIUI 12 और Android 10 का अपडेट इंडिया में बहुत ही जल्द मिलने वाला इवन उसकी जो बीटा टेस्टिंग है वो तो स्टार्ट हो चुकी है और Android 10 और MIUI 12 के साथ वो अभी रन कर रहे हैं तो देख सकते हैं यहां पर बहुत सारे डिवाइस ऐसे हैं जिनका अपडेट कंटीन यहां पर रूल आउट किया जा रहा है सबसे पहला जो अगर आप डिवाइस यहां से देखेंगे तो इसकी बीटा टेस्टिंग वित Android 10 चल रही है MIUI 12 के साथ तो यह भी Android 10 के साथ ही MIUI 12 पर रन कर रहा है काफी टैम से कर रहा है और जितने भी अपडेट्स हैं यहां पर इसको continue मिल रहे है उसके साथ और भी बहुत से डिवाइस है जैसे Poco X2 हो गया यह तो काफी flagship लेवल के डिवाइस है लेकिन यहां पर Redmi Note 7 Pro की अगर मैं बात करूं तो देख सकते हैं यह भी डिवाइस एक ऐसा है जो Android 10 प्लस MIUI 12 के साथ रन कर रहा है और उसके साथ ही अगर मैं Redmi Note 5 Pro की बात जाएंगे क्योंकि इसकी जो है ग्लोबल जो लॉंच इवेंट है उसमें सारी चीजों को कंद्रम किया जाएंगा सारी चीज़ा यहां पर क्लियर हो जाएंगे और इसके बाद ही यह बीटा टेस्टिंग के लिए रेस्टेशन वगेरा और बहुत सारी चीज़े हैं वह स्ट हो जाएं क्योंकि के 20 प्लों के अपडेट जो है दो मिलना सट़् हो जाएंगे मैं के बाद असają्य नोग बात आपको देखने को मिलेगा 19 माई के बाद इसको अनाउंस किया जाएगा मतलब यह second batches में आते हैं कुछ device तो second batches में इसका जो rollout है वो beta testing के लिए start होगा सबसे पहले तो इसके registration वगेरा start होगे related मतलब देख सकते हैं उसका जो stop जो कर दिया है मतलब android 10 का जो update आने वाला तो उसको stop कर दिया है अगर आप यहां से देख पा रहे हो तो Redmi Note 8 आईसा device है जिसमें adaptive की कुछ दिक्कत आ रहे थी जिसकी वजह से android 10 का जो update है वो इसमें रोग दिया गया तो guys इसमें थोड़ा सा भी time लग सकता है बीटा टेस्टिंग में इसको रोग दिया तो stable में तो काफी time लगने वाला है तो इसमें आपको थोड़ा सा time लगेगा but Redmi Note 7, Redmi Note 7 Pro और Redmi Note 7S और Redmi Note 8 Pro में आपको android 10 के साथ MIUI 12 का update यहाँ पर देखने को मिल जाएगा तो यह काफी अच्छी news है जितने भी users है क्योंके अभी बहुत से ऐसे device रहेगा जिनको कोई भी update देखने को नहीं मिला चाहे वो android 10 का हो चाहे MIUI 12 का हो इसके लिए आपको ज्यादा wait नहीं करना है 19 माई के बाद यह सारी चीज़े announce हो जाएंगी officially किस-किस device को कैसे update मिलने वाला है उसको जूबी schedule किया जाएगा उसके हिसाब को अप सारे update आपको देखने को मिल जाएंगे लेकिन यह चीज़ confirm है कि MIUI 12 का update android 10 के स अगर आप इसको अभी flash करना चाहते हैं तो link में description में दे दूँगा जिससे आप इसको download करके flash कर सकते हैं लेकिन TWRP की मदद से इसको flash कर पाएंगे नहीं करना चाहते तो आप थोड़ा सा wait कर सकते हैं जो आपको updates मिलेंगे उसमें आप इसको कर सकते हैं कोई doubt कोई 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 आप इसको लाइक कीजिए अपने फिरास इसको शेर कीजिए अगर पहली वारा इंफोमेटिक वीडियो को देखना चाहते हैं तो अभी के अभी चैनल को subscribe करके गंटी वाले बटन को दबा लेना है जिससे जो मैं रोज वीडियो अपलोड करता हूं सारी information आपको हमेशा मिल सबसे पहले तो मिलता हूं नेक्स टूडियो में थैंक्स वाचिंग आई सी यू इन दे नेक्स वान